माबाब काम करते ओलाद सो रही है वो बच्चा के सुदरे का नो बजे तक सो रहा है बिस्तर से उठाने ही चाही को रो रहा है कर्मीन से गुल की समर्याद बिगड़ जाती है जादा लाड प्यार से भी ओलाद बिगड़ जाती है शादी के बाद उल्जनों का टोटा नहीं है पुराने शादी सुदा से बूस लोग इतने आफ़त हो रही है कहने में नहीं आती आत्मा ही दो रही है जमाना खराब में गाई बहुत हो रही है दो अरत वालों की तो आज गल मोत हो रही है कि अज़ाइन तो निया कि गड़ का बेदर किसे केनाना चाहिए गड़ को सचुलाल में रहना चाहिए शचुलाल करना पड़ेगा बेनोई होके साले से भी डरना पड़ेगा लाचार बन रहना पड़े कैसे रहे कुदम नहीं गड़ जवाईं की इजट होती गड़े से कम नहीं कुछ खबर रहती नहीं नीदा जाने के बाद माबाब लगते हैं पूरे श्यादी हो जाने के बाद सच्राल वालों को रबडी खिला रहा, घर वालों को लखडी दिखा रहा जमाना या तक खराबारा बाप को पूस्ता नी सुद्राल जारा सासू की सेवा करना बहु के लिए अच्छी बात है बहु भी एक दन सास बनेगी सच्छी बात है पानी का चाने की आठा चानती नहीं है खुद में अकल नी सासू की मानती नहीं है शादी करके लाए तभी से आफ़त हो रही है सासू काम करती बहु सो रही है सासू भी खराब है हाँ सासू भी बहु को बेती की तरह समझना जानती नहीं है दाखन की तरह खाउं खाउं करती है मानती नहीं चोका दोय ना जाड़ो दे वो घरी पका बासी है जिस घर में ओरते रोज नीना आए वो घरी सत्या ना सी है ये बाद घर पे जाके निकेने कि मैं भी निकेता हूं जबरा हुजाता है बीरी पीने वालों के पास उमें बैठना नहीं है कपरे जल जाई तो फिर इतना नहीं है बीरी पीने वालों ने कमाल कर दिया तरोसी के बिस्तर जलाके दर्विया, गंद की पसंद हो तमा कुखा ना सीखले, भी कगर मागी नहीं तो बिरी पी ना सीखले